प्रेज़ लॉड गुट मॉर्णिंग आज का दिने होवा ने भनाया हम उसमें आनदिद हो जाए और मगन हो जाए दूसरा पत्रस की पत्री पहला दियाई पांचमी आयत और इसकी अधरिक तुम सब प्रगार कयतने करके अपने विश्वास पर सद्गुन और सद्गुन पर स समच तो हम आत्मिक बेड़ोत्री का एक-एक अदम के बारे में सीख रहा है एक-एक लेवल के बारे में सीख रहा है फस्त लेवल सद्गुन है character है moral excellence है तोर्ड लेवल इस समच नौलेज समच होना जरूरी है आप परमेश्र को समचना है जैसे समचना चाहिए वो इसे समच समचना है knowledge about the holy knowledge about God परमेश्र के बारे में सही जानकारी सही समच होना बहुत ही जरूरी है बहुत से लोग परमेश्र को जैसे समचना चाहिए वैसे नहीं समचते हैं सिर्फ आमारे जरूरतों के लिए नो सोचता है कि आम कुछ प्रभु को कुछ देने से परमेश्र कुछ हो नहीं कर सकता है सिर्फ विश्वास के दरा ही उसको प्रसंद कर सकता है तो परमेश्र की परमेश्र के बारे में समच होना से कुछे ही पहला चाहिए का अ परमेश्र के घ्यान और हमारे परभेश्त and agree रहो और शांदी तुमबर बहुत आई से बढ़ती चाहे और उसके इश्वर ये सामर्त ने सब कुछ जीवन और फक्ति से संब्ध रहा है उसी के ज्यान के दोर हमें दिया गिया है तो आप जितना परमेश्वर को समझेंगे उतना आपको समझ में आएगा हमारा परमेश्वर कितना महार है कितना सामर्ति है वो क्या नहीं कर सकता है वो सब कुछ कर सकता है वो स्ष्ष्ष्ट करता है और सर्वश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् वो सृष्टी करता है. यल्शय था ह Barcelымans, उसके पास पोई लिमिट ने ये, कोई रुकावत ने ये, वो सब कुछ कर सकता ह। कोच भी कर सकता है, तो पर्मेशर के बारे में समझ होना जरूरी है. तो समझ में बढ़ना है. पर्मेशर के बारे में जो समझ है, उस समझ में एक बड़ोत्री होना जरूरी है थर्ड लेवल इस नौलेज अबॉड गाओड फर्स्ट लेवल इस फैथ सेकंड लेवल इस मौरल एक्सेलेंस थर्ड लेवल इस नौलेज पहला कदम फैथ है विश्वा से दूसरा कदम आपका सद्गुन है तीसरा कदम समझ है फर्मेश्वर को जैसे जानना है वैसे जानना है पर वो आपको सहाधे करें पवित्रात्मा आपको सहाधे करने पाए God bless you, God be with you, Shalom